हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल Tasty cooking 11 पर। फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे सूजी और मैदा की खस्ता करारी मठरियाँ, जिनको बनाना बहुत ही आसान है और बहुत ही जल्दी बन जाती हैं। और ये बन जाने के बाद फ्रेंड्स आप इनको 10-12 दिन के लिए स्टोर करके रख सकते हैं। तो फ्रेंड्स चलिए फ्रेंड्स हम लोग बनाना स्टार्ट करते हैं। बनाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि नए आने वाले वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे। और फ्रेंड्स हमारे वीडियो को लास्ट तक ज़रूर से ज़रूर देखिएगा। तो फ्रेंड्स चलिए हम लोग बनाना स्टार्ट करते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स हम लोग मठरी का डो लगा लेते हैं। मठरी का डो लगाने के लिए मैंने लिया है एक प्लेट। प्लेट में डालूंगी मैं दो कटोरी मैदा और फिर मैं डालूंगी फ्रेंड्स इसमें आधा कटोरी सूजी, क्योंकि मैदा और सूजी को मिक्स करके मठरियाँ बनाइए तो बहुत ही खस्ता करारी और टेस्टी बनती हैं। तो देखिए फ्रेंड्स मैंने इसमें दो कटोरी मैदा और आधी कटोरी सूजी को मिक्स कर लिया है। अब मैं इसमें डालूंगी नमक। फ्रेंड्स नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालेंगे। मैंने इसमें एक चम्मच नमक डाला हुआ है और आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ही नमक डालेंगे, क्योंकि फ्रेंड्स कुछ लोग नमक तेज़ खाते हैं, कुछ लोग हल्का नमक खाते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स मैंने इसमें नमक डाल दिया है। अब मैं इसमें डालूँगी आधा चम्मच जीरा। जीरा डालने से फ्रेंड इसका टेस्ट बहुत ही खिलकर आता है। तो मैंने इसमें जीरा डाल दिया। अब मैं इसमें डालूंगी आधा चम्मच कस्तूरी मेथी। मैंने इसमें आधा चम्मच कस्तूरी मेथी डाल दिया है फ्रेंड्स। अब मैं लूँगी इसका मेन इंग्रेडिएंट्स जो कि है अजवाइन, क्योंकि अजवाइन अगर मठरियों में ना पड़ी हो तो मठरियाँ अधूरी लगती हैं फ्रेंड्स। तो देखिए मैंने एक चम्मच अजवाइन ले लिया है। अब मैं इसको हाथ में क्रश कर लूँगी। क्रश करके डालने से अजवाइन का टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। तो और इससे हमारी मठरियाँ भी बहुत टेस्टी लगती हैं। तो देखिए मैंने हाथ में इसको क्रश कर लिया है अजवाइन को। मैं इसको भी इसमें मिक्स कर दे रही हूँ। अब मैं इन सब चीज़ों को पहले ऐसे ही मिक्स कर लेती हूँ सूखे सूखे। तो देखिए फ्रेंड्स मैंने सब चीज़ों को डाल दिया। अब मैं इन सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर ले रही हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स हमारी सारी चीज़ें मिक्स हो गई हैं। अब मैं इसमें लगाऊंगी मोयन, जिससे कि हमारी मठरियाँ एकदम खस्ता और करारी तैयार हों। तो मैं इसमें आधा कटोरी रिफाइंड ऑयल डाल दे रही हूँ। तो मैं इसमें आधा कटोरी रिफाइंड ऑयल डाल रही हूँ फ्रेंड्स। तो देखिए फ्रेंड्स मैंने इसमें आधा कटोरी मोयन डाल लिया। अब मैं मोयन को आटे में अच्छे से मिक्स कर लूँ। तो फ्रेंड्स देखिए हम मोयन को अच्छे से मिक्स कर लेंगे जो मैंने मैदा लिया हुआ है, क्योंकि जितने अच्छे से फ्रेंड्स हमारा मोयन मिक्स होगा उतनी ही खस्ता और करारी हमारी मठरियाँ बनेंगी। तो मैं इसको खूब अच्छे से मिक्स कर ले रही हूँ ताकि मोयन में ऐसा मिक्स करना है हमारा आटे से बिल्कुल मिल जाए। ये जो मैंने ऑयल डाला हुआ है रिफाइंड ऑयल। और देखिए मैं ऐसे हाथ से आटे को अच्छे से मसल लूँगी जो मैंने मैदा लिया हुआ है, क्योंकि फ्रेंड्स जितना ही मोयन हमारा अच्छे से मिला होगा उतनी ही खस्ता मठरियाँ हमारी तैयार होंगी। तो उसी से मैं इसको अच्छे से मिक्स कर ले रही हूँ। देखिए हमारा मोयन अच्छे से मिक्स हो गया। फ्रेंड्स आप सोचेंगे कि मैं इसको कैसे पहचानूंगी कि हमारा मोयन अच्छे से मिक्स हो गया। तो देखिए फ्रेंड्स ये मैंने मोयन मिक्स कर लिया है। अब मैं इसको हाथ में लेकर लड्डू बनाकर देखूंगी। तो फ्रेंड्स हमारा लड्डू एकदम खूब टाइट बन जाएगा और ये फूटेगा नहीं। तो देखिए फ्रेंड्स हमारा लड्डू बन गया टाइट। मैं इसको ऊपर से ऐसे गिरा दूंगी तभी भी नहीं फूटा। इसका मतलब हमारा मोयन अच्छे से रेडी हो गया है। तो फ्रेंड्स देखिए जब हमारा मोयन लग गया है तो मैं अब इसका डो तैयार कर लेती हूँ। तो फ्रेंड्स, मैं इसमें पानी डालूँगी। एक चीज़ और फ्रेंड्स ध्यान रखिएगा, अगर ठंडी का मौसम हो तो आप हल्के गुनगुने पानी से डो लगाइएगा और जैसे गर्मी का मौसम है तो आप नॉर्मल पानी से ही डो लगाइएगा। तो देखिए फ्रेंड्स, मैं बिल्कुल नॉर्मल पानी से डो लगा रही हूँ और डो आपको बहुत ही बढ़िया डो लगाना है, ना कि वो ढीला हो और ना ही बहुत ही सख्त हो। जैसे कि हम रोटियों का डो लगाते हैं फ्रेंड्स, उसी तरह डो लगा लेना है कि क्योंकि डो जितना ही अच्छा होगा उतनी ही अच्छी हमारी मठरियाँ तैयार होंगी। तो फ्रेंड्स देखिए हमारा डो लगकर तैयार हो गया है। अब मैं, आप जैसा कि देख सकते हैं कि हमारा डो बिल्कुल रेडी हो गया है। अभी देखिए मैंने लिया हुआ है एक टिफ़िन। टिफ़िन के अंदर मैं इस डो को रख दूँगी और इसको पाँच से दस मिनट का रेस्ट दूँगी। तो देखिए फ्रेंड्स, मैं इसका ढक्कन इस पर कवर कर दे रही हूँ और इसको मैं पाँच से दस मिनट का रेस्ट दे रही हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, दस मिनट हो गए हैं। अब मैं अपने डो को देख लेती हूँ जो कि मैंने मठरी के लिए डो बनाया हुआ है। फ्रेंड्स देखिए हमारा डो अच्छे से फूल कर रेडी हो गया है और हमारा जो इसमें सूजी था वो भी अच्छे से फूल गया है। तो फ्रेंड्स हमारा अब डो बिल्कुल मठरी के लिए रेडी है। तो मैं इसकी लोइयाँ बना लूँगी। तो फ्रेंड्स मैं इसकी बड़ी बड़ी लोइयाँ बनाऊँगी। कुछ लोग इसको लोई कहते हैं, कुछ लोग इसको बॉल कहते हैं। तो मैं इसकी बड़ी बड़ी लोइयाँ बना लूँगी। ये देखिए फ्रेंड्स मैंने लिया है और मैं इसको खूब मसल कर इसकी लोई बना, क्योंकि फ्रेंड्स मैदे की लोई जितनी ही मसल कर बनाई जाए उतनी ही अच्छी मटरियाँ तैयार होती हैं। तो फ्रेंड्स ये देखिए मैंने लोई बना ली है। अब मैं इसको बेल लूँगी। तो ये देखिए फ्रेंड्स मैं इसको बेल ले रही हूँ। और फ्रेंड्स ये देखिए जब मैं बेल रही हूँ तो ज़्यादा बड़ा नहीं बेलना है इसको, ये कॉर्नर में हमारा टूटा हुआ है, इसको फिर से मैं परतदार मोड़ दूँगी ताकि जो किनारे से कॉर्नर से मतलब जो हमारी ये चिटके चिटके लग रहे हैं ये बराबर और एकदम गोल और चिकने हो जाएंगे और ये कटे कटे नहीं लगेंगे। तो फ्रेंड्स देखिए हमारी लोई बन गई ना एकदम गोल गोल और चिकनी चिकनी। अब मैं इसको बेल लूँगी। तो फ्रेंड्स ये देखिए मैंने इसको बिल्कुल पतला पतला बेल दिया हुआ है। तो फ्रेंड्स ये देखिए जब हमारा अच्छे से बिल गया पतला पतला, अब मैंने लिया है देखिए रिफाइंड ऑयल और मैं इसमें डालूँगी एक चम्मच रिफाइंड ऑयल। एक चम्मच रिफाइंड ऑयल डालकर मैं पूरे पे अच्छे से कवर कर दूँगी। तो फ्रेंड्स ये देखिए मैंने पूरी जो मैंने बेला था मठरी उसमें मैंने पूरी पे अच्छे से कवर कर दिया है। ये देखिए फ्रेंड्स अब मैंने कवर कर दिया है। मैं इसको टाइट टाइट रोल बना लूँगी और एकदम स्टार्टिंग से पतला पतला ही रोल बनाना है ताकि बिल्कुल टाइट टाइट रोल हमारा तैयार हो। फ्रेंड्स ये देखिए बिल्कुल सेम इसी तरह जैसे कि मैं रोल बना रही हूँ, टाइट टाइट एकदम रोल बनाना है फ्रेंड्स आपको। ये देखिए हमारा रोल बनकर रेडी हो गया है। ये देखिए फ्रेंड्स लग रहा है ना रोल। अब हमारा ये रोल बनकर रेडी हो गया। अब मैं इसकी कटिंग करूँगी। तो कटिंग करने के लिए मैंने स्पून ली, नाइफ़ लिया हुआ है और मैं इसके एकदम बराबर के पीसेस कर ले रही हूँ। फ्रेंड्स नाइफ़ से काटने से क्या होता है कि हमारे सारे पीसेस एकदम एक बराबर इक्वल ही होते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स मैं सारे पीसेस कट कर ले रही हूँ।
जैसा कि आप देख सकते हैं, ये देखिए। और ये हमारा इतना वेस्ट है, मैं इसको हटा दे रही हूँ। मैं मतलब नेक्स्ट लोई में इसको ऐड कर दूँगी। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने सब इक्वल लोइयों को तैयार कर लिया। अब मैं इसको हाथ से हल्का सा प्रेस करूँगी। हाँ ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसको प्रेस कर दिया है और हमारी मठरी बनकर रेडी हो गई है। क्योंकि फ्रेंड्स ना हमें बहुत ही बड़ी बनानी है और ना ही बहुत छोटी बनानी है। हमें हल्की सी मोटी मोटी और खस्ता मठरियाँ बनानी है, इसलिए बस मैं इतनी मोटी ही रखूँगी, इससे पतली नहीं करूँगी। तो ये देखिए फ्रेंड्स, जैसा कि आप देख सकते हैं मैंने बनाई है, ऐसे ही सेम आप सारी बना लेंगे फ्रेंड्स। ये देखिए मैंने मठरियाँ बनाकर तैयार कर ली है। तो इसी तरह मैं सारी मठरियों को अपनी बना लूँगी। तो फ्रेंड्स देखिए हमारी सारी मठरियाँ बन गई और मैंने गैस पर ऑयल को गर्म होने के लिए रख दिया है। तो फ्रेंड्स देखिए हमारा ऑयल अच्छे से हीट हो गया है। अब मैं इसमें अपनी मठरियों को डाल दूँगी। फ्रेंड्स मठरियों को डालते वक्त एक चीज़ ध्यान रखिएगा कि गैस की फ्लेम को हाई बिल्कुल नहीं करना है, मीडियम फ्लेम पर ही हमें मठरियाँ पकानी है। फ्रेंड्स हाई फ्लेम पर पकाने से क्या होता है, हमारी मठरियाँ ऊपर से तो पक जाती हैं बट अंदर से बिल्कुल नहीं पकती, तो वो खस्ता और करारी नहीं हो पाती। फ्रेंड्स वो गर्म में तो चल जाती हैं, बाद में वो ठंडी हो जाती हैं तो अंदर से सॉफ्ट पड़ जाती हैं और इनको हम ज़्यादा दिन स्टोर भी करके नहीं रख सकते हैं। और लो फ्लेम पर आप पकाएंगे तो इनको मैं काफ़ी टाइम के लिए स्टोर करके रख सकती हूँ। और फ्रेंड्स जो मठरियाँ मैं बना रही हूँ इनको आप आठ से दस दिन तक आराम से स्टोर करके रख सकते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए हमारी मठरियाँ एक तरफ से हो गई हैं, मैं दूसरी तरफ भी इनको पलट कर पका लूँगी। तो ये देखिए फ्रेंड्स मैंने मीडियम फ्लेम पर ही पकाया हुआ है इनको और ये देखिए हमारी मठरियाँ दोनों तरफ से हल्की हल्की हो गई हैं। तो फ्रेंड्स देखिए लेकिन अभी हम थोड़ी देर और इनको बराबर चलाते रहेंगे और अलटते पलटते रहेंगे। तो फ्रेंड्स जैसा कि आप देख रहे हैं, देखिए कितना अच्छा कलर आ गया हमारी मठरियों में। ऐसे ही आपको भी पकाना है और ताकि कलर आ जाए। तो देखिए फ्रेंड्स हमारी मठरियाँ गोल्डन ब्राउन हो गई हैं। अब इस स्टेज पर हम अपनी मठरियों को निकाल लेंगे। तो फ्रेंड्स देखिए मैंने मठरियाँ निकाल ली हैं। वाह फ्रेंड्स देखिए कितनी अच्छी लग रही मठरियाँ हमारी निकल आई हैं बनकर। और ये देखिए फ्रेंड्स हमारी मठरियाँ बनकर रेडी हो गई हैं। जैसा कि आप लोग देख सकते हैं हमारी खस्ता करारी मठरियाँ बनकर रेडी हो गई हैं। अब आप इनको टेस्ट कीजिए और बताइए कैसे बनी। अगर पसंद आई तो हमारे वीडियो को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। Thank you, thank you for.